बारिश ना होने के कारण बर्फबारी ना होने के कारण सेब को बहुत नुकसान है। सेब के लिए चीलिंग सोलह और बारह घंटे होना चाहिए थी, वो नहीं हो रही है। अगर बर्फबारी नहीं हुई तो पौधों को भी नुकसान होगा और इस बार सेब की पैदावारी ना होने का बहुत नुकसान है।
इस बार बारिश न होने से बागवानों को बड़ा परेशानी आ रही है। जो सेब के बगीचे हैं उनके लिए बर्फबारी बहुत ज़रूरी होती है। सेब के लिए चीलिंग आवर बहुत ज़रूरी होते हैं। इससे सोलह सौ सोलह सौ बारह सौ आवर घंटे चीलिंग होना ज़रूरी है। बर्फबारी नहीं हुई और बागवान काफ़ी निराश हैं। हमारे जो कई लोग हैं उनका सेबों से ही सालों का इनकम आती है, परिवार चलता है। बर्फबारी न होने से काफ़ी नुकसान हो रहा है।
पिछले कुछ सालों में जैसे हमने पिछले पाँच छः सालों से देखा तो जितना भी फेवरेबल कंडीशन होनी चाहिए एप्पल के लिए वो उतनी सुटेबल नहीं मिल रही है, परंतु इस वर्ष पिछले साल की तुलना में और भी ज़्यादा हालात ज़्यादा ख़राब नज़र आ रहे हैं, क्योंकि अभी जनवरी का हमारा पहला पखवाड़ा ख़त्म होने को है पहला, और अभी तक अभी हमें बारिश नहीं हुई है इसी क्षेत्र में, और ये एक लंबा स्पेल चला गया जो कि हमारे विशेषकर सेब के पौधों को और दूसरे हमारे जो टेम्परेट फ्रूट्स हैं जिसमें कि सेब के साथ आगे नाशपाती, वॉलनट या स्टोन फ्रूट्स भी आते हैं, इनके लिए एक चिलिंग चिलिंग आवर्स की रिक्वायरमेंट रहती है और साथ साथ में वाटर रिक्वायरमेंट, मॉइस्चर का लैंड में होना ज़रूरी है। तो दोनों का जो सेब की जो हमारी आने वाले टाइम में सेब की जो हमारी अभी उत्पादन है उसमें दोनों का बहुत ज़्यादा रोल है। लगभग देखा जाए, वेटेज देखा जाए तो 35% वेटेज हमारा सेब के केस में चिलिंग आवर्स को रहता है और लगभग 30% हमारा जो वेदर फ्लक्चुएशन जिसे हम कह सकते हैं कि रेनफॉल से रिलेटेड आ गया, तो ये अभी हमें बिल्कुल नहीं मिला है। तो इसमें देखा जाए तो चिलिंग आवर्स जैसे मैंने पहले बात कही, ये एक तरह का एक लो टेम्परेचर रहता है सर्दियों में, जो कि कुछ आवर्स तक रहना चाहिए फुल विंटर में। तो ये मेनली 7.2 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर नहीं जाना चाहिए जो घंटे उसका टेम्परेचर होता है, और उससे नीचे जाता है तो वो ज़्यादा बेट, बेटर है, ना कि उससे बियॉन्ड जाए। तो ये इसके कुछ घंटे रखे हैं अमूमन सेब के लिए 1200 से 1500, इवन सतारह अठारह सतारह सौ तक भी हमें चिलिंग आवर्स मिलने चाहिए। जितने ज़्यादा अधिकतम साइड जाते हैं चिलिंग आवर्स ये, उतने ये बेनिफिटेड रहते हैं क्रॉप रिलेटेड। तो अभी हम एक मिनिमम और एक मैक्सिमम की लिमिट बता रहे हैं, परंतु जैसा वेदर चला हुआ है उसको देखते हुए लगता है कि हमारा जो निचला क्षेत्र है चंबा का, जहाँ पे वैसे भी थोड़ा टेम्परेचर कम रहता है सर्दियों में, वहाँ पे अगर अभी फेवरेबल टेम्परेचर नहीं हो रहा है तब तो डेफिनेटली वो उनको चिलिंग आवर्स मिलना थोड़ा मुश्किल लग रहा है। जो अपर हाइट है उनमें बिना बारिश के भी चिलिंग आवर्स मिल रहे हैं, नो डाउट वो मिल जाएंगे उनको, परंतु साथ में एक सॉइल मॉइस्चर का भी पैरा वो रहता है फंडा। अगर वो सॉइल मॉइस्चर नहीं मिल रहा है तो हमारे जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो अपटेक नहीं हो पाएंगे। हम अभी जो फर्टिलाइज़र ऐड करेंगे उसमें वो सोलेबिलिटी नहीं आएगी, और जो न्यू प्लांटेशन हमने एक साल पहले या दो साल पहले या इवन तीन साल पहले की है उसको भी वाटर स्ट्रेस रहेगा। तो definitely it's not good for our coming plantation और क्रॉप। जी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को Subscribe करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इसी तरह के और भी अपडेट्स के लिए फॉलो करें हमारा इंस्टाग्राम पेज himachal.kesari।